हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से स्वागत है। और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं गवर्नमेंट ऑफ बिहार की तरफ से patna high court के अंदर यहाँ पर असिस्टेंट नामक एक पोस्ट का वैकेंसी निकाला गया है, जो कि यहाँ पर ग्रुप बी का पोस्ट है। जहाँ पे आप देखेंगे साढ़े पाँच सौ यहाँ पे सीटें दी गई हैं। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर इसका जो लेवल ऑफ पेमेंट है वो लेवल सेवन का है और यहाँ पर पेमेंट जो है चौवालीस हज़ार नौ सौ से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ पर ख़त्म होता है, जो कि सेवन्थ पे कमीशन के हिसाब से आपको मिलता है। इसके बाद अगर बात करते हैं इसके मेन मेन इंपॉर्टेंट नोटिस के बारे में, तो यहाँ पर ये है कि कम से कम आपका क्वालिफिकेशन जो यहाँ पर दिया गया है वो ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए। यहाँ पर लिखा हुआ है ग्रेजुएशन किसी भी डिसिपल में, यानी कि चाहे आप बीए की हों, बीएससी की हों, बीकॉम की हों, बी फार्मेसी या बी टेक, एनीथिंग जो आपने किया हो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन साथ में यहाँ पे आप लिखा हुआ डिप्लोमा या सर्टिफिकेट होना चाहिए कंप्यूटर का एप्लीकेशन का छः महीने का, यानी आपके पास डिप्लोमा या सर्टिफिकेट मांगा जा रहा है कंप्यूटर कोर्स का, जैसे कि D C A, A D C A या अदर जो आपके पास क्वालिफिकेशन है कंप्यूटर का, वो यहाँ पर आपको चाहिए होता है, जो कि एक रिकग्नाइज इंस्टीट्यूशन से, यानी कि कोई भी अच्छा जो मान्यता प्राप्त है कोई भी इंस्टीट्यूट, वहाँ से आपका ये सर्टिफिकेट होना चाहिए। जहाँ पे ये मिनिमम क्वालिफिकेशन का जो कैलकुलेट एज किया जाएगा या डेट किया जाएगा वो एक जनवरी दो हज़ार तेईस तक ही कैलकुलेट किया जा रहा है। यहीं पर अगर बात करता हूँ एज लिमिट के बारे में, तो यहाँ पर अठारह से लेकर सैंतीस साल तक दिया गया है एज लिमिट, जो कि एक जनवरी दो हज़ार तेईस तक का कैलकुलेशन किया जाएगा। इसके बाद यहाँ पर अपर एज लिमिट के अंदर कुछ रिलैक्सेशन भी मिलेगा। जैसे कि अगर बात करूँ तो यहाँ पर एससी के लिए और एसटी के लिए पाँच साल का छूट मिलता है, वो तो मिलेगा ही मिलेगा। उसी प्रकार से अगर मैं बात करता हूँ तो ओबीसी के लिए यहाँ पर तीन साल का छूट मिलता है, वो मिलेगा ही मिलेगा। तो ये दो छूट यहाँ पर बताया गया है। अगर फिजिकली हैंडीकेप होंगे तो उनको यहाँ पर दस साल का छूट मिलेगा जनरल कैटेगरी के अंदर। अगर वहीं आप फिजिकली हैंडीकेप में एससी कैटेगरी या एसटी कैटेगरी में आते हैं तो यहाँ पर आपको पंद्रह साल का छूट मिलेगा। और वहीं पर अगर आप ओबीसी में आते हैं और फिजिकली हैंडीकेप हैं तो आपको यहाँ पे तेरह साल का छूट मिलेगा उम्र के अंदर। ठीक है, ये यहाँ पे बताया गया है। इसके बाद यहाँ पे देखेंगे जो फॉर्म का स्टार्टिंग डेट है वो दिया गया छः फरवरी दो हज़ार तेईस, यानी कि छः फरवरी से आपका जो फॉर्म है वो यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगा और वो भी ऑनलाइन ही फॉर्म भराएगा। और लास्ट जो आपका है सात मार्च दो हज़ार तेईस पर ख़त्म होगा, जो कि आप ऑफिशियल वेबसाइट जो है हाई कोर्ट का, patna high court का, उस पर आप देखने को मिलेगा। अब चलिए बात करते हैं इसके फुल नोटिफिकेशंस के बारे में। जो इसके ओल्ड नोटिफिकेशन जो कभी आया था दो हज़ार सोलह में, तो उसके हिसाब से बात करेंगे कि इसके अंदर और भी जो क्राइटेरिया है जो इस क्वालिफिकेशन के अंदर इस फॉर्म के अंदर चाहिए, उसके बारे में हम बात कर लेते हैं।
जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं, ये हाई कोर्ट पटना का फिर से है, जहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो फॉर्म जो निकला था 2016 में निकला था उसके हिसाब से बताया जा रहा है। जहाँ पर आप देख पा रहे हैं नोटिस एक सौ उनासी पोस्ट पे वहाँ उस टाइम निकाला था वैकेंसी, अब जाकर साढ़े पाँच सौ वैकेंसी निकाली गई है। तो पोस्ट का नाम असिस्टेंट ही आप देख पा रहे हैं। यहाँ पे पे स्केल यहाँ पे दिया गया है तिरानवे सौ से लेकर चौंतीस हज़ार आठ सौ प्लस ग्रेड पे छियालीस सौ का है। वही चीज़ यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पे देखते हैं कि यहाँ पे ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरा जाता है। तो यहाँ पे आपको अलग-अलग प्रकार से प्रोसेस है जिसमें कि आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखते हैं इसके अंदर जो मेन मेन चीज़ कहा गई है वो क्या है। तो सबसे पहले कहा गया कि जो फॉर्म अप्लाई करेंगे उसको कम से कम भारत का निवासी होना बहुत ही ज़रूरी है और वो मेडिकली फिट होना चाहिए और गुड कैरेक्टर और एंटीसीडेंट होना चाहिए, यानी कि उनका कैरेक्टर बहुत अच्छा होना चाहिए, यानी किसी प्रकार का क्रिमिनल केस उसके ऊपर नहीं रहना चाहिए। एज लिमिट की यहाँ बात कहा गया है कि 18 साल से लेकर 37 साल तक ही मांगा गया है, जो कि पहले बता ही दिया गया है। और यहाँ पर एससी वालों को 42 साल छूट दिया गया है और एसटी वालों को भी 42 साल ही छूट दिया गया है और ओबीसी वालों को यहाँ पर 40 साल का छूट दिया गया है। इसके बाद यहाँ पे लिखा गया है कि मिनिमम क्वालिफिकेशंस के बारे में, तो मैंने आपको पहले कहा है ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन डिग्री चाहिए होगा और साथ में कंप्यूटर एप्लीकेशन का छः महीने का कोर्स आपको होना चाहिए। एग्जामिनेशन का कोर्स यहाँ बात देख रहे हैं, स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन लिखा हुआ है। तो यहाँ पे लिखा है there will prelims test होगा जो कि ओ एम आर बेस्ड होने वाला है, यानी कि पहला एग्जाम जो आपका है वो ओ एम आर के बेस पे होगा, यानी ऑफलाइन एग्जामिनेशन होगा, पी टी होगा। उसके बाद आपका फिर मेन रिटर्न एग्जामिनेशन होगा, यानी उसके बाद ही फिर आपका रिटर्न एग्जामिनेशन होगा और उसके बाद इंटरव्यू होगा। यानी तीन प्रोसेस के अंदर ये आपका यहाँ पे एग्जामिनेशन प्रोसेस देखने को मिल रहा है। पहला हो गया प्रीलिम्स, जिसमें कि आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने को मिलेंगे ओ एम आर बेस पर। यहाँ पे फिर मेंस होगा, उसके बाद फिर यहाँ पे जब क्वालिफाई करेंगे तो फिर आपका यहाँ पर इंटरव्यू देखने को मिलेगा। यानी तीन प्रोसेस के अंदर ये आपका पूरा फ्लो किया जाएगा। अब बात करेंगे हम जनरल कंडीशंस के बारे में। तो यहाँ पे लिखा गया है कि जो कैंडिडेट किसी भी गवर्नमेंट के अंदर या किसी पब्लिक अंडरटेकिंग कंपनी के अंदर काम कर रहे हैं और साथ ही अगर किसी court subordinate Patna high court में पहले से काम कर रहे हैं या डिप्टेशन के तौर पर वो काम कर रहे हैं, वो इस फॉर्म के अंदर इस patna high court के अंदर भी काम कर रहे हैं तो उनको एनओसी लेना पड़ेगा अपने जहाँ पे वो काम कर रहे हैं, और फिर उसी एनओसी का फिर आपको प्रोड्यूस करना पड़ेगा जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तब। इसलिए आपको एनओसी, अगर आप कहीं वर्किंग हैं, कहीं काम कर रहे हैं, तो आपको यहाँ पे एनओसी देना पड़ेगा। लेकिन अगर प्राइवेट कंपनी में आप काम कर रहे हैं तो प्राइवेट कंपनी वालों को कोई भी यहाँ पर एनओसी देने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आप किसी गवर्नमेंट में या किसी पब्लिक अंडरटेकिंग या patna high court में किसी भी पोस्ट पे काम कर रहे हैं तो आपको एनओसी देना पड़ेगा, ये यहाँ पे बताया गया है। और किसी इन किसी भी केस में अगर आप ये डॉक्यूमेंट फुलफिल नहीं कर पाते हैं या नहीं दे पाते हैं तो आपका जो सिलेक्शन होगा, कैंडिडेचर होगा, वो यहाँ पर रद्द कर दिया जाएगा।
वो यहाँ पे बताया गया है। वहीं पे अगर बात करते हैं यहाँ पर रिजर्वेशन जो दिया गया है एस सी वालों अस्सी एस सी कास्ट को यहाँ पर सोलह परसेंट यहाँ पर छूट दिया गया है, एस टी को यहाँ पर एक परसेंट का छूट दिया गया है। और यहीं पर ई बी सी की बात करते हैं तो अठारह परसेंट ई बी सी को है और बैकवर्ड क्लास की बात करते हैं उनको बारह परसेंट है और फिजिकली हैंडीकैप को तीन परसेंट है। इसके अलावा जब देखेंगे तो ई डब्ल्यू एस को यहाँ पर दस परसेंट का भी छूट मिलेगा, ये भी यहाँ पे बताया गया है। अगर applicant does not claim for reservation the proper place of application form he will be not be given benefit of reservation. यानी कह रहा है कि अगर आप ओबीसी होते हुए अगर आप ओबीसी का यहाँ पर रिजर्वेशन का क्लेम नहीं करते हैं फॉर्म भरने के दौरान तो आपको जनरल ही माना जाएगा। या आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो इसमें से अगर आप फॉर्म भरते समय आप इसमें से किसी भी क्लेम नहीं करते हैं तो आपको रिजर्वेशन नहीं मिलेगा। अगर आप क्लेम करते हैं तो ध्यान रखना है कि आपको बिहार का निवासी होना बहुत ही ज़रूरी है, तभी आपको वो आपको आरक्षण यहाँ पे मिलने को देखेगा। इसके बाद आपको जो सर्टिफिकेट होता है वो आपको देना पड़ेगा, जैसे कि परमानेंट डोमिसाइल यानी कि आवासीय प्रमाण पत्र और साथ में कास्ट सर्टिफिकेट जो होगा नॉन क्रीमिलियर वो भी आपको यहाँ पे प्रोड्यूस करना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पर लिखा गया है कि स्किल्ड प्लेयर और स्पोर्ट्स पर्सन का एक अलग से यहाँ वेटेज दिया जाएगा, ठीक है, ये यहाँ पर बताया गया है। इसके अलावा यहाँ पर कोई और इन्फॉर्मेशन जो है यहाँ पर नहीं लिखा गया है। हाँ, अब बात करते हैं सर फीस के बारे में कि भाई फ़ीस कितना लगने वाला है। तो ध्यान रखिएगा इस फॉर्म के अंदर जो फीस है जनरल कैटेगरी के लिए, ओबीसी के लिए और ईडब्ल्यूएस के लिए वो यहाँ पर है एक हज़ार रुपया। कौन से? जनरल के लिए, ओबीसी के लिए और ईडब्ल्यूएस के लिए यहाँ पर हज़ार रुपया फीस रखा गया है। और वहीं पर अगर मैं बात करूँ एससी, एसटी, फिजिकली हैंडीकेप और यहाँ पर फीमेल की हो सके हो सके फीमेल के लिए भी यहाँ पर पाँच सौ रुपया यहाँ पर फीस लग सकता है, ठीक है। ये यहाँ पे फीस के बारे में भी बता दिया गया है। और भी इसके अंदर कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं है। इसका सिलेबस की अगर बात करें, यहाँ पर अभी भी किसी प्रकार का यहाँ पर लिखा गया है कि अभी जो सिलेबस है वो जारी नहीं किया गया है। Patna High Court सहायक का जो सिलेबस होगा वो जब फॉर्म स्टार्ट होगा छः फरवरी दो हज़ार तेईस को, तो उसी ऑनलाइन आवेदन के समय में ही ये आपको इसका जो है जो आपका जो <clears throat> आपका जो एग्जामिनेशन सिलेबस है वो यहाँ पे जारी किया जाएगा। अभी यहाँ पे किसी भी प्रकार का यहाँ पर जारी नहीं किया गया है, ठीक है। तो बाद में आपको पता चलेगा जब ये फॉर्म जब ये स्टार्ट होगा। तो आशा करता हूँ ये आपको समझ में आ गया होगा फुल नोटिफिकेशन। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलेंगे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.